SSE CPO 2022 में Physical Taste में क्या-kia event होंगे और उसको आप कैसे आसानी से पार कर सकते हैं आज वही बात करेंगे तो वीडियो सुनू करते हैं जहीं दोस्तों मैं जोगिंदर Physical Trainer Fitness Coach Welcome back for my YouTube channel आपका मेरी YouTube channel पर हादी स्वागत आज क्या topic है SSE CPO में Physical Taste कैसे पास करें सबसे पहले बताना चाहूँगा Physical के अंदर दो event होंगे PET उसके बाद PMT सबसे पहले बात करेंगे PET इसका पूरा नाम है Physical Efficiency Taste इसमें सबसे पहले आपसे 1600 मिटर की दनिंग कराए जाती है दोस्तों बताना चाहूँगा 90% लोग यानि कि 100 में से 90 आदमी इसी में फेल हो जाती है उसके बाद आपका 100 मिंटर का स्प्लिंट करवाएंगे Long Jump, High Jump और Short Put आखिर में होगा आप जब ये Test को Qualify कर लेंगे इसके बाद आपका PMT यानि कि Pre Medical Test लिया जाएगा इस Test के अंदर आपको Height, Weight, Chest मापा जाएगा अगर आपको जानना है कि आपके Height के नुरूप आपका Weight है या नहीं तो मैं i-Button में उसका Link देदूँगा आप जाकर उस Video को देखें और अपने Weight को Maintain करें अगर आपका Weight अधिक है तो मैंने Weight Loss का Plan बना रखा है जिसका Link में दिस्क्रिप्शन में देदूँगा आप जाकर उसे Follow करें मात्र एक महिने के अंदर आपका 5 kg weight कम हो जाएगा अगर आपका वजन कम है अगर आप Under Weight आ रहे हैं और weight बढ़ाना है तो उसको कैस प्रकार से बढ़ाएंगे अपने Strength के साथ तो मैंने उसका भी एक वीडियो Weight Game बना रखा है जिसका भी Link में दिस्क्रिप्शन में देदूँगा आप जाकर उसको Checkout कर सकते हैं तो अब मैं बताना चाहूँगा अब 1600 मिटर रणिंग को आप कैसे पास करें हम सुरू यानि Zero से Running को कैसे पार करें जिस व्यक्ति ने अभी तक कभी Running नहीं किया हो हम उसको लेकर चलेंगे तो Running में सबसे पहले आता है Form यानि की Body Posture कैसा रहे किस प्रकार से दोड़ना है आपको सबको पता है कि दूसरा पेर आगे रखकर फोम पर बनाएंगे यानि की Running में का फोम किस प्रकार का हो तो बने रहिए हमारे साथ हमारी फैमली के साथ जुड़े रहिए जय हिन जय भारत वंदेवात रव